आज के इस वीडियो में फ्लोट एंड क्लियर के बारे में हम लोग समझेंगे। जब से फ्लेक्स बॉक्स आया है तब से इन प्रॉपर्टीज का इस्तेमाल बहुत कम हो गया है, लेकिन अगर आप लोगों को कोई क्लाइंट एक ऐसी वेबसाइट दिखाता है जिसमें फ्लोट एंड क्लियर लगा हुआ है तो आपकी अंडरस्टैंडिंग इतनी होनी चाहिए कि आप समझ पाए कि फ्लोट एंड क्लियर क्या होता है। इस वीडियो में हम लोग यही देखने वाले हैं। हाई एनर्जी के साथ लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में सिग्मा बैच ओपी जरूर लिख देना। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's roll the intro. Guys देखो, कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर तो मैं आ चुका हूँ, लेकिन इस वीडियो में एक ऐसी बात बोलूंगा कि आप भी कहोगे कि यार ये क्या बोल दिया आपने। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को समझाना चाहता हूँ कि फ्लोट एंड क्लियर किस तरह से काम करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखो, मैं वीडियो नंबर 34 के नाम से एक बनाने जा रहा हूँ फोल्डर। तो मैंने वीडियो 34 नाम से एक फोल्डर बना लिया और इसको मैंने खोल लिया वी एस कोड में। और यहाँ पर मैं क्या करने जा रहा हूँ कि मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाऊंगा अभी कि एग्जैक्टली किस एच टी एम एल पे हम लोग फ्लोट एंड क्लियर का कॉन्सेप्ट समझेंगे। और CSS Float and Clear के बारे में जो बात मैं अभी आप लोगों को बताने वाला हूँ वो आप लोग कहोगे यार ये क्या कह दिया। तो एक काम करते हैं, हम डॉट कार्ड्स के नाम से एक डिव बनाएंगे और इसके अंदर मैं dot card multiply by three करूँगा। तो एक कार्ड है, इसके अंदर तीन और कार्ड्स हैं, ठीक है। और मैं यहाँ पर card one, card two, card three इस तरह से बनाऊंगा। यहाँ पर कार्ड टू कर दूंगा, फिर कार्ड थ्री कर दूंगा। एक बड़ी सिंपल सी हमारी यहाँ पर जो एच टी एम एल है वो मैंने लिखी है। ओपन इन ब्राउजर करूंगा, ये कुछ इस तरह से दिख रहा है, ठीक है। बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, अति सुंदर। अब फ्लोट एंड क्लियर क्या होता है ये बता दो, तो चलो बताता हूँ। तो क्या होगा कि लेटस से मैंने यहाँ पर एक I M G डाल दिया, ठीक है, और मैं यहाँ पर लेटस से एक इमेज लेता हूँ, open image in new tab, कोई और इमेज लेता हूँ जिसका एक सीधा सच्चा यू आर एल हो। लेट्स यूज़ दिस इमेज यार, that's it. इसको यूज़ करते हैं इमेज को। एंड अब आप लोग देखो यहाँ पर जैसे ही मैं इस इमेज को यूज़ करूँगा, हम्म, ये आ गई इमेज यहाँ पर, ठीक है। हाँ, मैं इसमें एक विड्थ दूंगा, मैं विड्थ इज इक्वल टू दूंगा इसमें, तो मैं यहाँ पर कहूँगा width is equal to 23 pixels and let's see, ये छोटी सी हमारी इमेज यहाँ पर आ गई। इनफैक्ट 230 कर लेते हैं यार, कुछ दिखे तो सही इमेज। तो ये हमारी एक इमेज आ गई और नीचे एक कार्ड वन है, एक कार्ड टू है, कार्ड थ्री है। पता है आपने कह दिया कि हाँ भाई बहुत बढ़िया लग रहा है, आगे बताओ। तो आगे सीन ये है, लेट अस से कि मैं यहाँ पर इसके नीचे एक पैराग्राफ डालता हूँ कार्ड वन में। तो कार्ड वन के वाला जो डिव है इसके अंदर मैं एक पैराग्राफ डालता हूँ, इसमें मैं लिखता हूँ लॉरेम 34। तो अगर मैं इसमें लॉरेम 34 लिखूंगा तो ये नीचे आ जाएगा यहाँ पर। लेकिन क्या होगा अगर मैं ये वाला जो इमेज है, अगर मैं ये कह दूँ कि भाई मैं इसको इमेज जो है मेरा इसमें फ्लोट करना चाहता हूँ लेफ्ट, ठीक है, मैं कहना चाहता हूँ फ्लोट लेफ्ट, तो ये लेफ्ट की तरफ फ्लोट करेगा और अलाउ कर देगा अपने राइट साइड पर कंटेंट को, ठीक है। इससे पहले ये अलाउ नहीं कर रहा था, लेकिन अब ये अलाउ करेगा अपने राइट साइड पे कंटेंट को। तो ये होता है हमारा फ्लोट। अब मैं आपको कुछ चीज़ें यहाँ पर करके दिखाना चाहता हूँ। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर डॉट कार्ड्स में एक स्टाइल लगाऊंगा जो कि होगा border two pixel solid black, और उसी के साथ साथ मैंने ये लगा दिया तो ये देखो ये ब्लैक कलर से आ गया। और ये बॉर्डर्स मैंने क्यों लगाया आपको अभी पता चलेगा। और डॉट कार्ड में मैं लगाने वाला हूँ, अ, बॉर्डर टू पिक्सल सॉलिड रेड, ठीक है। ये भी क्यों लगाया आपको पता चलेगा। तो ये मैंने लगा दिया यहाँ पर कार्ड्स में, तो हर कार्ड में एक रेड कलर का बॉर्डर है और कंटेनर में ब्लैक कलर का बॉर्डर है। अब आपने एक चीज़ देखी, जब भी हम फ्लोट प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करते हैं तो इमेज अगर ओवरफ्लो हो रहा है कंटेनर में से तो वो ओवरफ्लो हो जाता है, वो अपने कंटेनर में एकोमोडेट नहीं करता है। तो इसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं एक प्रॉपर्टी का। तो जो हमारा पेरेंट कंटेनर है उसके अंदर हम लोग लगा सकते हैं डिस्प्ले, और डिस्प्ले में हम लोग लगा सकते हैं फ्लो रूट। और जैसे ही हम डिस्प्ले फ्लो रूट लिखेंगे यहाँ पर, आप लोग देखो कि ये इशू यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा, अभी ओवरफ्लो नहीं होगा। तो ये एक तरीका होता है डिस्प्ले फ्लो रूट लगाकर हम जो कंटेनर है उसके विद इन जो एलिमेंट्स हैं उनको फिट कर सकते हैं। अगर मैं इसको फ्लोट राइट करता तो क्या होता, कुछ नहीं, ये राइट की तरफ को फ्लोट होता और लेफ्ट साइड पे कंटेंट आ जाता। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, और ये राइट पर आ गया और यहाँ पर कंटेंट फ्लोट कर रहा है। अगर मैं इसमें लॉरेम ये ना लिखकर कुछ बड़ा लिख देता, जैसे लॉरेम 333 लिख देता, लॉरेम 333, और lorem 333 is good amount of text, तभी आप लोग देखो टेक्स्ट कटेगा नहीं, यहाँ पर फ्लोट करेगा इमेज और इस तरह से ये आ जाएगा। तो ये ना पहले यूज़ किए जाते थे बहुत ज़्यादा, जब हम लोग न्यूज़पेपर टाइप का कंटेंट बनाते थे, ज़्यादातर ब्लॉग्स में ये चीज़ की ज़रूरत पड़ती थी कि यार एक साइड को इमेज रहेगा, एक साइड को कंटेंट रहेगा, और इमेज कभी लेफ्ट में फ्लोट कर रहा है, कभी राइट में फ्लोट कर रहा है, और जो आर्टिकल है वो लिखा जा रहा है। लेकिन जो मॉडर्न लेआउट्स हैं वो ऐसे बिल्कुल भी डिज़ाइन नहीं होते हैं। अब आप लोग देखो यहाँ पर क्लियर का मतलब मैं बताता हूँ क्या होता है, क्लियर कब यूज़ करते हैं। तो हमने यहाँ पर क्या किया, हमने कहा कि जो इमेज है वो राइट साइड पे फ्लो करेगा। हमने कहा ये कार्ड्स हैं, ये कार्ड्स पे हमने बॉर्डर्स लगा के ये देख लिया कि कौन सा एलिमेंट एग्जैक्टली कहाँ पर कितनी जगह ले रहा है, ये भी देख लिया हमने। अब अगर मान लो मैं चाहता हूँ कि ये वाला जो स्पेसिफिक डिव है, ये वाला जिसमें ज़्यादा टेक्स्ट है, मैं चाहता हूँ कि यार ये अलाउ ना करे अपने राइट साइड पर किसी भी एलिमेंट को फ्लो होने से। मेरी बात को ध्यान से सुनो, मैं रिपीट कर रहा हूँ, ये ना अलाउ करे राइट साइड में किसी भी एलिमेंट को फ्लोट करने से। तो ये बोलेगा कि यार मेरे राइट में कोई भी एलिमेंट फ्लोट ना करे, और उसके लिए हम लोग क्लियर प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करते हैं। तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे क्लियर, मैं एग्जैक्टली ये जो सेकंड चाइल्ड है कार्ड का, या फिर मैं इसमें एक दूसरा डाल दूंगा क्लास, लेकिन मैं अभी यहाँ पर क्या करूँगा, मैं कहूँगा डॉट कार्ड और एन चाइल्ड इस्तेमाल करेंगे और टू लिख देंगे कि भाई अगर सेकंड वाला ये रहे तो बैकग्राउंड कलर एक्वा कर दो उसका और क्लियर कर दो राइट, यानी कि भाई मेरे राइट में मुझे कोई भी एलिमेंट नहीं चाहिए। इसका ये मतलब है, क्लियर राइट का मतलब ये है। तो ये वाला डिव क्या कह रहा है, ये वाला डिव कह रहा है मुझे मेरे राइट में कोई एलिमेंट नहीं चाहिए, कृपया करके मेरे राइट से कोई भी फ्लोट अगर हो रहा है तो हटा लो उसको, मुझे मेरी जगह दे दो। तो यहाँ पर आप देखो ये कुछ इस तरह से दिखेगा। जैसे ही मैंने यहाँ पर क्लियर राइट किया तो इस वाले डिव ने यहाँ पर, ये वाला जो डिव है हमारा, मैंने एंथ चाइल्ड टू किया हुआ है और मैं देखता हूँ यहाँ पर ये कौन से वाले चाइल्ड को इसने ले लिया। ओके, तो मुझे एन चाइल्ड थ्री करना चाहिए था क्योंकि ये फर्स्ट चाइल्ड है इमेज इसका कार्ड्स का, ये सेकंड चाइल्ड है और ये थर्ड चाइल्ड है, तो ये एन चाइल्ड थ्री करना चाहिए था। तो ये देखो इसने क्या बोला कि यार मुझे मेरे राइट साइड पर कोई भी एलिमेंट फ्लोटिंग नहीं चाहिए, क्लियर राइट इसने कह दिया, तो इसको अपनी जगह नीचे दे दी गई, तो इसको अपनी जगह दे दी गई, लेकिन ये वाला जो था इसके राइट साइड पर फ्लोट करेगा इमेज। तो कभी भी आप चाहते हो कि आपका एक एलिमेंट नीचे गिर जाए तो आप लोग क्लियर कर सकते हो, क्लियर राइट कर सकते हो, क्लियर लेफ्ट कर सकते हो, क्लियर बोथ भी कर सकते हो कि भाई मुझे मेरे दोनों साइड पे कोई एलिमेंट नहीं चाहिए। अगर आपको इस डिव के लेफ्ट और राइट दोनों में कोई एलिमेंट नहीं चाहिए तो आप कह सकते हो क्लियर बोथ, तो ना लेफ्ट में आएगा ना राइट में आएगा। अभी मैंने अगर इसका फ्लोट लेफ्ट कर दिया राइट से तो आप देखना क्या होगा। मैं इसको लेफ्ट करता हूँ, अगर मैंने इसको फ्लोट लेफ्ट कर दिया तो ये लेफ्ट में फ्लोट करेगा, लेकिन अब ये वाला डिव अलाउ कर देगा, क्योंकि ये तो ये कह रहा था कि भाई मेरे राइट साइड पे एलिमेंट अलाउ मत करो। इस डिव पे क्या लगा था, क्लियर राइट लगा था, और क्लियर राइट का मतलब क्या होता है, मेरे राइट साइड पे कोई एलिमेंट अलाउड नहीं है फ्लोट करने के लिए, लेकिन लेफ्ट पे तो अलाउड है, तो ये लेफ्ट पे अलाउड हो गया, देख लो। लेकिन अगर मैं इसमें क्लियर बोथ कर देता हूँ तो उसका मतलब मेरे ना इधर दिख जाइए ना इधर दिख जाइए, समझ में आया ये कह रहा है एलिमेंट क्या कह रहा है, नीचे कमेंट सेक्शन में सब लोग मुझे लिख के बताओ कि ये वाला डिव क्या कह रहा है। ये डिव कह रहा है दिख मत जाइयो, समझ में आई, ना लेफ्ट में दिख जाइयो तू ना राइट में दिख जाइयो, ये बात कमेंट में लिखो सब लोग, ठीक है। तो क्या कह रहा है ये वाला डिव, ये वाला डिव कह रहा है मेरे राइट में मत दिख जाइयो फ्लोट होते हुए, समझ में आई। कोई भी सबको बता रहा है, ये ऐलान कर रहा है, ऐलान कह रहा है कि भाई मैं ऐलान करता हूँ कि मेरे राइट में मत दिख जाइयो बिल्कुल भी, तो इसलिए लेफ्ट में दिख रहा है ये, लेफ्ट में तो दिख सकता है, ये इमेज कहता है भाई लेफ्ट में तो मना नहीं करा था आपने। अब अगर दोनों जगह मना करना चाहता है तो ये क्लियर बोथ कर देगा। तो clear left, clear right, clear both करने से जो एलिमेंट है वो मना करता है, कहता है दिख मत जाइयो मेरे, ना इधर दिख जाइयो ना मेरे इधर दिख जाइयो, समझ में आई। ये बोलता है ना लेफ्ट में दिख जाइयो ना राइट में दिख जाइयो। ये बात सब लोग लिखेंगे नीचे कमेंट में, मुझे नहीं पता, टू वे इंटरेक्शन होना चाहिए, मैं बुरा मान जाऊंगा अगर आपने नहीं लिखा तो, और अगर आपने लिख दिया तो यार मेरा दिन बन जाता है, लिख देना, ठीक है। क्या कह रहा है ये डिव लिखना है आप सबको, मेरा दिन बन जाता है यार, प्लीज़ लिखना कमेंट नीचे। अब ये हमने फ्लोट देख लिया क्या होता है, लेफ्ट राइट, क्लियर देख लिया लेफ्ट राइट और बोथ, तो मैंने यहाँ पर क्लियर बोथ कर दिया तो ना लेफ्ट पे दिखेगा ना कुछ राइट पे दिखेगा। तो ये कुल मिला के कुछ बेसिक्स है। अब यहाँ पर मैंने आपको बताया कि ओवरफ्लो को किस तरह से ख़त्म किया जाता है, उसको ख़त्म करने के और तरीके भी हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैंने ये हटा भी दिया ना, इसको मैंने हटा भी दिया ना, तो भी तरीके हैं इसको ख़त्म करने के ओवरफ्लो को। तो क्या तरीके हैं कि आप लोग मार्जिन सेट कर दो या आप इसमें ओवरफ्लो ऑटो कर दो, तो तरीके तो बहुत हैं यार, देखो सिंपल सी बात है। लेकिन यहाँ पर एक ऐसी बात बोलूँगा फ्लोट एंड क्लियर की इस वीडियो को पूरा दिखाने के बाद आपको, और मैंने क्यों ये वीडियो बनाया ये भी बताऊँगा कि यार इसको यूज़ ही नहीं करना है मैं। अब आप कहोगे यार ये क्या हुआ, अब आप में से कई लोग माथा पकड़ लेंगे, कहेंगे यार ये क्या है यार, मतलब मतलब इतना कुछ बता के ये क्या है यार। अब तो यार ये ये है कि फ्लोट एंड क्लियर को भी बिल्कुल भी इस्तेमाल करने से मैं अवॉइड करता हूँ। यस मैं क्लियर बोल रहा हूँ बिल्कुल, मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कभी कभी कर लेना, मैं एकदम साफ बोल रहा हूँ, ना फ्लोट यूज़ करो ना क्लियर यूज़ करो। ये प्रॉपर्टीज़ आपको आनी चाहिए ताकि कोई आपसे पूछ ना ले, आपको पता होनी चाहिए क्योंकि बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। और पुरानी वेबसाइट अगर आप देखते हो या मेंटेन करते हो, किसी ने फ्लोट या फिर कुछ इस तरह की प्रॉपर्टी यूज़ कर ली तो यार कम से कम आप ऐसे इतने तो लायक रहो कि आप वेबसाइट को मेंटेन कर पाओ। तो इसीलिए फ्लोट एंड क्लियर वो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों को समझने के लिए। लेकिन मॉडर्न लेआउट बनाओ सी एस एस ग्रिड से, फ्लेक्स बॉक्स से, और भी बहुत सारे तरीके हैं।
इस सर्कस में मत पड़ो, ठीक है, बिल्कुल भी मत पड़ो। फ्लोट लेफ्ट फ्लोट राइट थोड़ा बहुत कंफ्यूजिंग हो जाता है, ठीक है। And this is not the right way to create layouts in my opinion, मेरा पर्सनल ओपिनियन है। इससे लेआउट मत बनाओ, इससे स्टाइलिंग मत करो, चीज़ों को इधर उधर मत करो। फ्लेक्स बॉक्स काफ़ी ईजी, एकदम आसान, दो प्रॉपर्टीज़ में देखेंगे हम फ्लेक्स बॉक्स वाले वीडियो में कैसे हम लोग सेट कर सकते हैं। और जो मैं वेबसाइट्स बनाऊंगा बहुत कम इस्तेमाल करूंगा, अगर कर भी लिया तो। देखो कर तो सकता ही हूँ मैं, मैं, मैं फ्री हूँ इसको यूज़ करने के लिए, आप भी फ्री हैं इसको यूज़ करने के लिए, काम तो करता ही है। बट बात सिर्फ इतनी सी है कि अगर आपको अच्छी वेबसाइट्स बनानी है, मॉडर्न लेआउट्स बनाने, इसको यूज़ मत करना, as simple as that. With that said, अगर आप लोगों ने अभी तक सिग्मा वेब डेव की Playlist को एक्सेस नहीं किया तो इसको एक्सेस ज़रूर करें। यहाँ क्लिक करके इसको बुकमार्क करें, यहाँ क्लिक करके इसको सेव करें, Source Code को भी एक्सेस करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर भी करें वीडियो को और अपने गांव और ताऊ की ज़मीन मेरे नाम करें। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.